नमस्कार बहुत स्वागत है आप सभी का और मैं हूँ आपके साथ अपूर्वा और आज के इस खास वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ UPSC और IFS परिक्षाओं को लेकर जो स्टूडेंट्स में कन्फ्यूजन होता है कि जो एड्मिट कार्ट्स होते हैं वो हम कैसे डाउनलोड करें क्योंकि ओनलाइन साइट्स पे कई सारी वेबसाइट्स होती हैं लेकिन वहाँ पर भी स्टूरेंट्स कभी कभी एड्मिट कार्ट्स नहीं हासल कर पाते हैं तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि वो कौन सी सही वेबसाइट्स हैं और वो कौन से ऐसे गाइड्लाइन्स हैं जिनको फॉलो करके आप एड्मिट कार्ट डाउनलोड कर सकते हैं UPSC ने IFS की मुख्य परिक्षा को लेकर प्रवेश्पत रुजारी कर दिये हैं एक शूख अभियर्थी आधिकारिक साइट पर जाकर एड्मिट कार्ट डाउनलोड कर सकते हैं जिन अभियर्थियों ने IFS की प्रारंभिक परिक्षा पास कर मुख्य परिक्षा के लिए अप्लाई किया था उनके लिए ये अच्छी खबर है संग लोग सेवा आयोग यानि UPSC ने भारती अवन सेवा यानि इंडियन फॉरेस्ट सर्विस की मुख्य परिक्षा 2021 के लिए सोमवार 7 फरवरी 2022 को ई प्रवेश पत्र जारी कर दिये हैं उमीदवार UPSC की आधिकारिक वेबसाइट जो की www.upsc.gov.in है उस पर जाएं और एड्मिट कार्ट डाउनलोड करें एड्मिट कार्ट 6 मार्च 2022 तक आधिकारिक वेबसाइट पर एवेलेबल होंगे आयोग द्वारा जारी नोटिस के अनुसार उमीदवारों को परिक्षा हॉल में प्रवेश सुनिश्वित करने के लिए प्रतेक सत्र में एक मूल फोटो पहचान पत्र के साथ प्रवेश पत्र का प्रंट आउट लाना होगा जुसकी संख्या इप्रवेश पत्र में लिखी हुई है इप्रवेश पत्र के बिना उमीदवार को प्रवेश नहीं दिया जाएगा अब सबसे बड़ा सवाल यहां यह पैदा होता है कि आखिर यह एडमिट का डाउनलोड कैसे करें तो मैं आपको वही पूरी गाडलाइन बताने वाली हूँ UPSC की वेबसाइट www.upsc.gov.in पर जाएं उसके बाद home page पर e-pravishpatr भारती वनसीवा मुख्य परिक्षा 2021 पर क्लिक करें उसके बाद एक नया page खुलेगा और दिये गया link पर क्लिक करें उसके बाद e-pravishpatr डाउनलोड करने के लिए उसके अंतरगत एक click का option आएगा एक link होगी उसे आपको click करना है उसके बाद एक निर्देश आएंगे जिन्हें आपको पढ़ने के बाद नीचे एक option आएगा yes का यानि हाँ का उस option पर आपको click करना है पंची करन, ID या रॉल नंबर का उप्योग करके आप login कर सकते हैं IFS मुख्य परिक्षा 2021 के admit card स्क्रीन पर प्रदर्शित होंगे उम्मीदवार admit card यहां से download कर सकते हैं और फिर उसका print out निकाल सकते हैं उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आएगा और इसके माध्यम से आप अपना admit card easily download कर सकते हैं